तेखें, which is the correct diagram of a half wave rectifier, half wave rectifier के लिए हमें बताना है, तेखें, सबसे पहली चीज तो output जो मिलता है, वो इधर मिलता है, और input इधर लगाया जाता है, तो output यहाँ मिलेगा, तो यह output यहाँ दे रखा है, तो यह दोनों तो गलत होंगी होंगे, अब इन दोनों में देखते हैं, अब इन दोनों में देखो, जैसे half cycle में यह positive और यह negative, half cycle में यह positive negative होगा, तो P type semiconductor, this side यह जुड़ा, ऐसे होना चाहिए हमारे पास, ठीक है, क्योंकि यह आपके पास, यह plus, यह minus, ठीक है, तो यह हमारे पास, जैसे half cycle हुआ है, तो यह plus और यह minus होना चाहिए, ठीक है, तब ही हो पाएगा, तो यानि P plus में और यह N minus में, यानि यह forward vising में है, तो यह forward vising में है, तो यह current को आपके पास आने देगा, ठीक है, जैसे cycle बदला, cycle बदलेगा, तो यह minus और यह plus हो तो यह current को नहीं आने देगा, फिर वापस current को आने देगा, फिर नहीं आने देगा, तो यह half wave rectifier यानि option number भी हमारे पास होगा,